तो आप CSC DG पे का यूज़ करते हैं, यानी कि आप सीएससी यूज़ करते हैं जिसमें डीजी पे आता है वो वही यूज़ करते हैं money transfer, cash deposit, money withdrawal और बैलेंस इंक्वायरी के लिए। तो यहाँ पे काफ़ी मतलब कि आपको प्रॉब्लम होता है, प्रॉब्लम होता होगा जब आप किसी कस्टमर का पैसा निकालते होंगे या किसी कस्टमर को पैसा भेजते होंगे या अपने वैलेट से पे आउट करते होंगे अपने अकाउंट में। वहाँ पे कई कई केसों में ऐसा देखने को मिलता है कि हमारा पैसा फंस जाता है, नहीं कस्टमर के अकाउंट में जाता है, नहीं हमारे अकाउंट में आता है और पे आउट करते हैं तो वहाँ पे पेंडिंग बताता है। तो इसी सारा समस्या को हल लेकर इस वीडियो में आ गए हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप डीजी पे यूज करते हैं, या 25 मिनट का वीडियो होने वाला है, लेकिन आपको यहाँ पे क्लियर लाइव सेशन सीएससी के ऑफिशियल टीमों द्वारा बताया जाएगा कि आपको क्या करना है, डीजी पे में कैसे काम करना है, न्यू अपडेट है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। अगर हमारी यूट्यूब चैनल BBFT INFO पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह का हम आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं और लाते रहेंगे। और किसी भी प्रकार का आपको प्रॉब्लम होता है कोई भी सर्विस सीएससी बैंकिंग आधार सेवा केंद्र का सर्विस यूज करने में, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप हमारे पब्लिक टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पब्लिक टेलीग्राम चैनल का मतलब यह हुआ कि वहाँ पे कोई भी व्यक्ति हमें मैसेज कर सकते हैं और किसी भी प्रकार के समस्या से रिलेटेड वीडियो मांग सकते हैं, हम वहाँ पे आपको जल्द से जल्द सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए डायरेक्ट शुरू करते हैं और देखते हैं कि यह वीडियो हमारा जो लाइव सेशन में बोला गया है all in one problem solve DG पे, उसको उसमें क्या क्या बोला गया है और न्यू गाइडलाइंस आरबीआई का क्या है। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं। तो एक बार निवेदन है फिर से कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए देखते हैं।
नमस्कार, मैं डीजीपे के बारे में अभी बताता हूँ। डीजीपे का आपने देखा होगा, अभी हमने कुछ सर्विसेज ऐड करी हैं, तो मैं डीजीपे बेसिक आपको समझा दूंगा, उसके बाद हम नई सर्विसेज जो हमने ऐड करी उसके बारे में बात करेंगे। सो, अभी जो सर्विसेज एनेबल्ड की गई हैं डीजीपे में, cash withdrawal, deposit, mini statement, balance inquiry, micro ATM की जो कार्ड एंड पिन की जो सर्विसेज है वो आप लोग कर रहे होंगे, वो भी चल रही है। प्लस डीएमटी हमने फिर से स्टार्ट कर दी है कुछ चेंजेस करके। आ, वो वीएलई जो अभी तक डीजीपे पर रजिस्टर नहीं हुए हैं या अभी तक आ, काम नहीं करते हैं, उनके लिए बता दूं कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है। सो, आप रजिस्ट्रेशन तो हमने सबको अब बाय डिफ़ॉल्ट रजिस्टर करके रखा डीजीपे पे। अभी अगर आपको डीजीपे पे काम शुरू करना है तो डीजीपे इंस्टॉल करने के लिए digipay dot C S C cloud dot in पे जाके डीजीपे के सॉफ्टवेयर्स पड़े हैं, वहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं, एंड्रॉयड के भी और विंडोज़ के भी। तो ये दोनों चीज़ें इंस्टॉल कर लेंगे। और एंड्रॉइड जो एंड्रॉयड का जो एप्लीकेशन है अब गूगल प्ले स्टोर में भी डाल दिया है, आप वहाँ से भी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं।
इसके बाद डीजीपे एप्लीकेशन इंस्टॉल करके अपनी सी एस सी I D डाल के अपने आप को आप ऑथेंटिकेट करते हैं और सक्सेसफुल बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन पे आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है। आपका इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया और आप ट्रांजैक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल, बहुत छोटा सा प्रोसेस है डीजीपे पे अपने आप को रजिस्टर और आ, काम स्टार्ट करने के लिए। तो किसी भी एली को कुछ स्पेशल इसके लिए नहीं करना है, सब लोग बाय डिफॉल्ट रजिस्टर, केवल सी एस सी I D डाल के अपने आप को ऑथेंटिकेट करना है। ये कैश विड्रॉल प्रोसेस है। आ, मेरी उम्मीद है कि सबको ये पता होगा कि प्रोसेस क्या है। डिपॉजिट प्रोसेस भी विड्रॉल प्रोसेस की तरह ही है। विड्रॉल प्रोसेस में सक्सेसफुल कंफर्मेशन पे आप कैश देते हैं, डिपॉजिट में सक्सेसफुल कंफर्मेशन पे आप कैश लेते हैं कस्टमर से। डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र का थोड़ा फ्लो चेंज हुआ, जो पहले था अभी उसमें थोड़ा चेंज किया है। तो अभी क्या है, थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करी है। जो पहले आप लोगों का फीडबैक था कि ओटीपी आता तो उसको कम किया है। आपको पहली बार जब आप कस्टमर जो रेमिटर रजिस्ट्रेशन करते हैं एक बार, तब आपको एक ओटीपी देनी है। रेमिटर रजिस्ट्रेशन करने के बाद एक बार बेनिफिशियरी को जब रजिस्टर करते हैं तब आपको एक ओटीपी देनी है, बाकी आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम आप जब करने आते हैं सेम रेमिटर सेम बेनिफिशियरी को, तो केवल एक ओटीपी आएगी जिसमें आप कंफर्म करेंगे कि ये इस रेमिटर को या इस बेनिफिशियरी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो ट्रा, ट्रांसफ़र होगा। तो ये प्रोसेस, इसमें नया चेंज आया है एक डीएमटी में as per new RBI guidelines. जब किसी कस्टमर का ट्रांजैक्शन आपको सक्सेस मिला बट उसके बेनिफिशियरी के अकाउंट में नहीं जाता, कभी-कभी बैंक एक्सेप्ट नहीं करते हैं जो भी टेक्निकल रीजंस हों, उसको रिफंड करते हैं। वो तीन दिन तक होता है, तीन दिन के बाद भी रिफंड कर सकते हैं एज पर जो टर्न अराउंड टाइम है बैंक्स का। तो तीन दिन के बाद भी हमें फेल्योर मैसेज आ सकता है। उस केस में कस्टमर जो, जो रेमिटर है उसके मोबाइल पे एक ओटीपी आती है। जब वो ओटीपी बताएगा, आप ओटीपी अपने सिस्टम में एंटर करेंगे, तब उसका बैलेंस रिफंड होगा आपके पास, आपके डीजीपे जो लेजर होता है उसमें आपका बैलेंस रिफंड होगा। तो ये एक चेंज है। ये जो आरबीआई गाइडलाइन है उसका जो नई अभी रिसेंट गाइडलाइंस है उसको कंप्लाई करने के लिए ये सिस्टम बनाया गया है। हमारा target है कि ये हम दिसंबर तक हमारे पचास हज़ार वी इस पर अपने आप को रजिस्टर करके काम शुरू कर दें। तो हमारे पास डिवाइसेस स्टॉक में पड़ी हैं, आप ऑर्डर करते हैं तो विद इन ए वीक आपको डिलीवर हो जाएगी ये डिवाइसेस। माइक्रो एटीएम को ऑर्डर करने का प्रोसेस सीएससी बाजार में जाके अपना माइक्रो एटीएम वहाँ पे सेलेक्ट टाइप करके सर्च करके माइक्रो एटीएम ऑर्डर कर सकते हैं। ट्वेंटी वन हंड्रेड इसकी एक डिपॉजिट मनी है, वो आप ट्वेंटी वन हंड्रेड पे करके ये ऑर्डर कर सकते हैं। जैसा बताया मैंने, एक हफ्ते में आपको हम लोग इंश्योर करते हैं कि डिलीवरी मिल जाए।
इसमें आप दो सर्विसेज कर सकते हैं फिलहाल, वो है कैश विड्रॉल की और बैलेंस इंक्वायरी की थ्रू कार्ड्स। ये कार्ड ट्रांजैक्शन ऐड करने का जो ऑब्जेक्टिव था, जैसा कि आप लोगों का भी फीडबैक होता था कि कार्ड ट्रांजैक्शन होनी चाहिए हमारी एप्लीकेशन में, ऑब्जेक्टिव ये था कि कुछ बैंक्स जो AEPS प्लेटफॉर्म पे नहीं है पर उनका माइक एटीएम स्विच काम करता है, एटीएम स्विच में कनेक्टेड है वो आ, जो स्विच है एनपीसीआई का, तो उनकी कस्टमर जिनके वो एटीएम इशू कर रखा है वो ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, AEPS में नहीं कर सकते। बहुत सारे कोऑपरेटिव बैंक्स हैं जिनके कस्टमर्स को उन्होंने एटीएम इशू कर रखा है बट वो AEPS में नहीं है, तो उन कस्टमर्स की ट्रांजैक्शन आप कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। या कुछ बैंक जो ब्लॉक करते हैं AEPS ट्रांजैक्शंस को, या कस्टमर का आधार सीड नहीं किया हुआ है, उनके कस्टमर का अगर कार्ड है तो कार्ड से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं आप। अभी एक और सर्विस ऐड करी, डिजिटल सेवा पोर्टल जो है उसका आपका वॉलेट जो है, वॉलेट टॉपअप आप डिजीपे से भी कर सकते हैं। इंस्टेंट वॉलेट टॉपअप होगा। अभी आपका गेटवे लगता था, गेटवे में फेल्योर भी होते थे, इसमें नेग्लिजिबल फेल्योर होगा, ना के बराबर, मतलब कोई फेल इसमें नहीं है, तो इससे आप कर सकते हैं। इससे आपकी, क्योंकि जो गेटवे की कॉस्ट लगती थी वो आपकी बचेगी। ये फ्री है वीएलई के लिए, कम्प्लीटली फ्री है। इससे आप अपना टॉपअप कर सकते हैं, इंस्टेंटली कर सकते हैं। एक फ़ायदा जो आपके कंसर्न्स हमारे पास आते हैं कि आप जब कोई विड्रॉल करते हैं, बैलेंस इकट्ठा होता है अपने अकाउंट में लेते हैं, फिर आप बैंक से निकालते हैं, आपको एक सर्टेन लिमिट के बाद आपको टीडीएस चार्ज होता है, तो वो बैलेंस आप डिजिटल सेवा पोर्टल को जो वॉलेट है उसको टॉपअप करने में यूटिलाइज कर सकते हैं, आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। खासकर वो वीएलई जो बिजली का बिल जमा करते हैं या हाई कैश इनफ्लो होता है जिनके यहाँ कैश में होता है, फिर वो जाते हैं बैंक में, अपने बैंक में जमा करते हैं, जमा करने की भी कैश हैंडलिंग चार्जेस बैंक लेता है, फिर उससे आप बैलेंस से जाके आप टॉपअप करते हैं डिजिटल सेवा पोर्टल का, तो बहुत टीडियस प्रोसेस। अगर इसमें बैलेंस है आपको कहीं कुछ करने की जरूरत नहीं है, बैंक जाने की, उस कैश को आप फिर से डिसबर्स कर दीजिए और जो क्रेडिट आपका लेजर में खड़ा हुआ है उससे आप डिजिटल सेवा पोर्टल टॉपअप कर दीजिए और फिर बिल जो कलेक्शन है, बिजली का बिल या और भी जो बिल कलेक्ट करते हैं, इंश्योरेंस करते हैं, उसका उसको उसको ये उस, उस आप इंस्टेंटली टॉपअप करके आप कंटिन्यू रख सकते हैं अपनी सर्विस, आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये इसके फ़ायदे हैं डिजीपे से डिजिटल सेवा पोर्टल टॉपअप करने का। अब कुछ आ, हमारे जो हम आप फील्ड से हमें कुछ चीज़ें आती हैं उसके बेसिस पे हमने कुछ डूज एंड डोंट्स बनाया कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। सो, एक तो जैसे कोविड पीरियड चल रहा है, सब देख रहे हैं, अभी भी कोविड ख़त्म नहीं हुआ है, तो आप जब ट्रांजैक्शन बायोमेट्रिक ट्रांजैक्शन करते हैं तो इंश्योर करिए कि हर बार अपना जो बायोमेट्रिक मशीन है उसको क्लीन करिए, हर बार, हर ट्रांजैक्शन के बाद। उससे क्या होता है कि आपका भी थोड़ा सेफ्टी रहता है और जो कस्टमर उनके लिए भी सेफ्टी रहता है, वो कोविड से संक्रमण होने से उनको बचा सकते हैं।
आप कस्टमर को केवल आधार नहीं, अभी क्या कस्टमर के ऊपर है, वो वीआईडी दे चाहे आधार दे, दोनों चीज़ आप डीजीपे में एंटर कर सकते हैं, केवल आधार से ही नहीं। अगर कोई कस्टमर ऐसा है जो आधार नंबर नहीं देना चाहता तो आप वीआईडी से भी उसको ट्रांजैक्शन करा सकते हैं। तो किसी को फोर्स नहीं करेंगे कि हम आपको आधार नंबर ही देना पड़ेगा। अगर उसको वीआईडी पता है तो वीआईडी से भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। वर्चुअल आईडी जो आधार की टेम्प्रेरी आईडी होती है उससे भी ट्रांजैक्शन होता है। कस्टमर को आप हमेशा ये एजुकेट करके रखिए कि वो आपको जब ट्रांजैक्शन करने आता है तो उसे पता है कि किस खाते में उसका पैसा आता है, कौन सा खाता आधार से लिंक है, तो वही बताए। बहुत फेल्योर हम देखते हैं कि जो बैंक अकाउंट नॉट लिंक्ड और जो एक फिफ्टी नो चेकिंग अकाउंट करके जो फेल्योर होता है वो इसीलिए होता है कि कस्टमर को पता नहीं होता कि उसका आ, कौन सा अकाउंट लिंक है, क्योंकि जन जनधन अकाउंट में लोगों ने बहुत सारे खाते खोले थे तो कुछ लोगों के मल्टीपल खाते हो गए, तो उनको ये नहीं पता कि उनका लास्ट वाला कौन सा किसमें डीबीटी का पैसा आता है, तो वो बोलिए कि वो पता कर ले उनका कौन सा लिंक्ड है और वही बताएं ताकि फेल्योर कम हो सिस्टम में। आप जब ट्रांजैक्शन करते हैं स्पेशली मोबाइल से, तो एक फेल्योर होता है जब आपका बायोमेट्रिक हिल जाता है, आप लॉगिन करके ट्रांजैक्शन करने जाता है और आपका बायोमेट्रिक हिल जाता है तो भी फेल्योर होते हैं, वो लॉग आउट हो जाती है मशीन, फिर आपको लॉग इन करना पड़ता है। तो कोशिश करें आप ढंग का जैक लगाएं या आप लैपटॉप में ट्रांजैक्शन करें और जैक को बार बार हिलाने की कोशिश मत करें। अगर आपके पास एक स्पेयर मोबाइल है तो स्पेयर मोबाइल में ही करें, आप बार बार जैक निकालें करेंगे तो वो जो उसका पिन होता है वो लूज हो जाता है, तो उससे भी आपको ट्रांजैक्शन करने में प्रॉब्लम होगी। आप एक हमारे यहाँ जो चार्ज बैक्स आते हैं, डिस्प्यूट्स आते हैं, फिर हमारे से हम लोग फ़ोन करके आपको इंक्वायरी करते हैं ये ट्रांजैक्शन हुई, आपने पैसे दिए नहीं दिए। तो इसके लिए हमेशा जब आप कैश देते हैं, बहुत सारे हमारे पास डेलिबरेट कंप्लेंट्स आती हैं, किसी ने जानबूझ के पैसा लेने के बाद भी कंप्लेन करते हैं कि हमें तो पैसा नहीं मिला, अपने बैंक में जाते हैं, उनको लगता है कि बैंक उनको दोबारा से पैसा देगा। तो उस केस में आप एक रजिस्टर मेंटेन करिए जिसमें कोई ऐसा कॉन्फिडेंशियल डिटेल ना रखे, जैसे आधार नंबर ऐसा कुछ ना लिख के उसका नाम नंबर उसका पता लिख ले और उससे सिग्नेचर ले ले कि उसको आपने ये पैसा दिया है, प्लस उसको रिसिप्ट भी ज़रूर दें। अभी एक हमने मशीन इंटीग्रेट करी है जो हम लोग अपने हमारे पोर्टल पर भी अवेलेबल है, तो वो बहुत इकोनॉमिकल प्रिंट से निकाल सकते हैं, कॉस्ट उसकी कम होती है कंपेयर टू जो नॉर्मल प्रिंटर होता है, तो आप उसको यूज़ करें। थर्मल प्रिंटर उस प्रिंट निकलता है, बहुत इकोनॉमिकल है, छोटा सा उसमें एक रोल लगता है, तो प्रिंट करके रिसीप्ट जरूर दें और अपने रजिस्टर में उनसे एक्नॉलेजमेंट जरूर लें कस्टमर से कि उनको पैसा मिल गया है। तो क्या होता है, ये जो डिस्प्यूट्स आता है अननेसेसरी, आप भी हैरास होते हैं, हमारे यहाँ भी एक प्रोसेस में कोई ना कोई लगा आता है इंक्वायरी करना, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट सबमिट करना, वो हम हम और आप दोनों बचेंगे उससे।
बहुत सारे लोगों का क्या होता है कि बैंक डिटेल अपडेटेड नहीं है या वो अपडेट कर देते हैं, उन्हें पता नहीं होता है। तो जब अपडेट करते हैं तो आपको इंश्योर करें कि आपकी क्यूसी हो जाए और अपडेट करते समय अपने डॉक्यूमेंट सही से अपलोड करें डिजिटल सेवा portal register dot C H dot G V dot in पर जो आप लोग अपडेट करते हैं तो उस पर जो जो आपका प्रूफ अपलोड करते हैं उसको थोड़ा पिक्चर क्लियर करके करें ताकि वो क्यूसी हो जाए प्रॉपरली और आपका पेमेंट जाने लग जाए। तो आपका बैंक अकाउंट और इनएक्टिव अकाउंट लिंक ना करें। तीसरा, आप आ, कोशिश करिए कि डीजी पे में जो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसका सेटलमेंट किसी करंट अकाउंट में करें। सेविंग्स अकाउंट में बहुत सारी लिमिट्स होती हैं, तो हम जो पेमेंट करते हैं, पे आउट्स आप जो करते हैं, आप कहते हैं फेल हो गया, तो हर बैंक ने सेविंग अकाउंट में कुछ लिमिट लगा रखी है, तो उससे वो लिमिट क्रॉस होने के बाद वो क्या होता है कि वो एक्सेप्ट करते हैं, दो तीन दिन बाद तो रिफंड करते हैं, तो आपका पैसा तीन चार दिन तक फंसा रहता है सिस्टम में, बैंकिंग सिस्टम में फंसा था, वो हमारे पास नहीं होता, वो बैंकिंग सिस्टम में फंसा होता है। तो इसलिए कोशिश करें कि आप करंट अकाउंट खोलें जिसमें आपकी लिमिट हो, जिसमें कि आप दो लाख, तीन लाख, चार लाख, आज एक वेली मिले जो लोग कहते हैं कि रोज़ का वो आठ लाख का ट्रांजैक्शन करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए करंट अकाउंट रहेगा तो अच्छा रहेगा, नहीं तो वो एक दो लाख क्रॉस करने के बाद बैंक रोक देता है, वो एक्सेप्ट नहीं करता, वो रिफंड कर देता है। तो वो करंट अकाउंट आप यूज़ करें डीजी पे के लिए, सेटलमेंट के लिए। एक आयरिस स्कैनर अगर आप कर सकते हैं तो आयरिस स्कैनर से ट्रांजैक्शन करें। आयरिस स्कैनर में फेल्योर बहुत कम है। फेल्योर क्यों, जैसे कैटरेक्ट है ऐसा कुछ है, वो ज़्यादा है तो ही फेल होता है। बायोमेट्रिक में फेल्योर बहुत सारे रीजन से होता है, किसी के स्वेटिंग होता है हाथ में, ड्राई है फिंगर, या फील्ड में काम करते हैं, मिनिशियस मिट गए, कहीं कट लग गया तो उसकी वजह से फेल हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा फेल्योर हमारे सिस्टम में यही है, यू थ्री से या बायोमेट्रिक मिसमैच से फेल्योर होते हैं। तो उसको अवॉइड करने के लिए अगर आप आयरिस स्कैनर यूज़ करेंगे तो वो फेल्योर कम हो जाएंगे आपके। आखिरी जो एक जो सजेशन है, हमने देखा है कि बहुत सारे प्लेयर्स मार्केट में हैं और सब अपनी ब्रांडिंग करते हैं। हमारा जो डीजी पे की अब जो ये आपने बैनर देखा जो फ्रंट पेज पे, वो बैनर हमने शेयर किया हुआ है, इसका हम लोग अभी अपने पोर्टल पे भी डाल देंगे एक इसका सी डी आर फाइल, तो डाउनलोड करके अपने सेंटर पे भी डीजी पे का जरूर लगाएं ताकि एक विजिबिलिटी मिले कि यहाँ पे ये सर्विसेज मिलती हैं। अब कुछ चीज़ें जो अवॉइड करनी है ट्रांजैक्शन करते हुए जब डीजी पे का आप काम करते हैं, कस्टमर से कोई पर्सनल डिटेल अगर वो नहीं देना चाहता, कंसेंट नहीं है, तो ज़बरदस्ती मत लीजिए अपना वो मेंटेन करने के लिए रजिस्टर। जैसे आधार अगर नहीं देना चाहता तो आप ज़बरदस्ती मत करिए किसी का आधार लेने के लिए। आधार हम स्टोर नहीं कर सकते, लिख नहीं सकते बिना किसी कंसेंट के। कैश जो डिसबर्सल होता है विड्रॉवल का, जब तक आपको सक्सेस मैसेज नहीं मिल गया तब तक आप किसी को कैश मत दीजिए। आपको कोई रिस्पांस नहीं मिला, ब्लैंक हो गया, अगर ब्लैंक भी हो जाता है तो आप आधे घंटे वेट कर लीजिए, आपको अपना रिफ्रेश करिए लेजर, आपको रिस्पांस मिल जाएगा। तो जब आपको सक्सेस रिस्पांस मिलता है तभी दें, या कस्टमर डिटेल है आपको अगर बाद में भी मिलता है तो आप उसको फ़ोन करके बुला के कैश दे दीजिए।
वैसे ही डिपॉजिट अभी स्टार्ट किया है, कुछ वेलीज ने करना शुरू कर दिया है, तो डिपॉजिट में भी यही है, जब तक आपको सक्सेस रिस्पॉन्स नहीं मिला कि डिपॉजिट सक्सेसफुल है तब तक आप कैश मत लीजिए, अदरवाइज आपको कैश रिफंड करना है, वो फिर रिकनसाइल करना है, आपको दिक्कत होगी। बहुत सारे लोगों को रिकन्सिलेशन में बहुत कन्फ्यूजन रहती है, किस चीज़ का पैसा कटा, किस चीज़ का आया, तो उसकी वजह से भी आप लोगों के टिकट्स बहुत बढ़ते हैं। तो वो आप अपना खुद का रिकनसाइल करके रखिए। आप कैश लेना या देना, जब तक आपको सक्सेस नहीं मिला, जो ग्रीन टैब आता है, जब तक नहीं आता है आप कैश नहीं दीजिए। डीएमटी रिफंड जैसा मैंने बताया है, दो तीन तरीके का, एक ऑटो रिफंड होता है बैंक से, वो हम तुरंत रिफंड कर देते हैं इंस्टेंट। दूसरा डीएमटी रिफंड होता है जिसमें सस्पेक्टेड केस होते हैं, जैसे बैंक को गया और बैंक ने दो दिन बाद रिफंड किया, तो जब बैंक के पास जो कस्टमर का बैंक है उसको रिफंड आया तो हमें एक ओटीपी आएगी कस्टमर के जो रिमिटर उसके मोबाइल पे, उस ओटीपी को वो देगा आपको, आप अपने सिस्टम में एंटर करेंगे, तब वो आपके इसमें ऑटोमेटिक रिफंड आएगा आपके लेजर में, और वो आप उसको पैसे वापस कर सकते हैं। डीएमटी के केस में भी जब तक आपको सक्सेस मैसेज नहीं मिल गया है कैश मत लीजिए। सो ये डूज एंड डोंट्स हैं। अ, मैं अभिषेक सर, जिन्होंने ये पूरा एप्लीकेशन बनाया है, जो बैकएंड पे हमारा सारा मैनेज करते हैं, सीटीओ हैं सर हमारे, मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि जो ये नए रूल्स हैं डिपॉजिट के, डीएमटी के, सर आपको एक्सप्लेन करें, और वॉलेट के भी, डिजिटल सेवा, तीनों जो नई सर्विसेज लॉन्च हुई हैं उसके कुछ रूल्स बैकएंड में रखे गए हैं कि क्या होगा, किस तरह होगा, वो सर एक बार आपको एक्सप्लेन करें, और सीएससी पे के बारे में भी सर बताएंगे। सर।
नमस्कार। तो जैसा कि थैंक यू कृष्णा, जैसा कृष्णा ने आपको बताया कि डीजीपे के जो नए फीचर्स हैं, cash deposit, domestic money transfer, तो अ, मैं आपको इसके बारे में, एप्लीकेशन के बारे में कुछ बातें बताऊंगा जो कि हम लोगों ने अभी रिसेंटली इसमें इम्प्लीमेंट किया है और जो चेंजेस इसमें लाए हैं और फीचर्स क्या-क्या ऐड करने जा रहे हैं और सिस्टम को कैसे और अच्छा करेंगे, इसके बारे में थोड़ी बातें बताऊंगा। तो जैसा कि आप देखते हैं कि आज के डेट में जब आप डीजीपे डाउनलोड करते हैं और आप एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं, तो अभी हमारा जो एप्लीकेशन है वो दो फ्लेवर्स में अवेलेबल है, एक तो एंड्रॉयड के लिए और दूसरा माइक विंडोज़ डेस्कटॉप एप्लीकेशन है। तो पहले की विंडोज़ एप्लीकेशन जो है वो हमारा कम्प्लीटली जावा बेस्ड है, तो आपको मशीन में आपके जावा का रन टाइम होना ज़रूरी है। वैसे हम लोगों ने कोशिश किया है कि installer itself takes care of it, कि वो जो नेसेसरी मॉड्यूल्स है, लाइब्रेरीज है, जो उसकी डिपेंडेंसी है, उसको वो इंस्टॉल कर दे, and likewise the application will work seamlessly on your device. Secondly, जब भी आप कोई, जैसा कि आप जानते हैं कि डीजीपे is a AEPS application और वो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन पे काम करता है, तो मोडालिटीज़ ऑफ बायोमेट्रिक जो सपोर्टेड है वो फिंगरप्रिंट है और आयरिस। तो आपको जो भी फिंगरप्रिंट डिवाइस या आयरिस डिवाइस आपके पास है, आप कोशिश करें कि उसका latest version of RD registered device service, जो कि OEM जो भी डिवाइस मैन्युफैक्चरर है उसके तरफ से मिलता है, उसको आप अपने सिस्टम में हमेशा रेगुलरली अपडेट करें। अपने विंडोज़ के पैचेस को भी आप रेगुलरली अपडेट करें।
तो कि सो that कि आपका एप्लीकेशन सीमलेसली चले। Same with Android as well, आप एंड्रॉयड में भी अपने आर डी सर्विसेज का लेटेस्ट ड्राइवर्स अपडेट करके रखें। अब हम लोग एप्लीकेशन की बातें करेंगे। एप्लीकेशन में जैसा कि आपने देखा है कि पहले हम लोग बोलते थे कि आप इसको रजिस्टर करो और ये स्टार्ट करो, बट अभी हम लोगों ने एक इनिशिएटिव लिया है कि सिंस अगर आप सीएससी आईडी आपके पास है और आप एक सीएससी के वीएलई हैं, तो जिस तरह से आप हमारा पोर्टल एक्सेस कर सकते हैं, हम लोगों ने कोशिश किया कि सिमिलर वे में आप डीजी पे भी एक्सेस करें। So there is no registration required. बस एक है कि एक टर्मिनल का आइडेंटिफिकेशन उसमें स्टार्ट के समय चाहिए होता है कि सिंस इसमें फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, इसीलिए तो आपका सीएससी आईडी आप लेते हैं और उसके बाद फिर आप ऑथेंटिकेशन करके, डुअल फैक्टर ऑथेंटिकेशन है इसमें, जो कि बहुत सारे कंप्लेंट्स हमारे पास, बहुत सारे रिक्वेस्ट आते हैं कि आप वो हटा दो, बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट से लॉगिन हटा दो, ओटीपी हटा दो, बट ये एक मैंडेट है आरबीआई की एईपीएस के लिए कि वहाँ पे डुअल फैक्टर ऑथेंटिकेशन होना चाहिए। We are working to its कि हम लोग और इसको सीमलेस कैसे कर सकते हैं within the ambit of statutory compliance, जो भी रिक्वायरमेंट है, गाइडलाइंस जो प्रेस्क्राइब करता है उसको बिना वायलेट किए हुए जो भी इसमें और हम लोग बेहतर कर सकते हैं, हम लोग उसमें काम कर रहे हैं और उसको ज़रूर बढ़िया करेंगे। और अब इसमें जो लॉगिन के समय जो हम लोगों ने फीचर इनेबल किया है कि आपके हम लोग ने सीएससी में शुरू से एक फैसिलिटी दिया है कि जितने भी वीएलईज हैं वो अपने नीचे अपने साथ में तीन दो पाँच ऑपरेटर ऐड कर सकते हैं जो कि उनके कियोस्क सेंटर पे काम कर सकते हैं। सो, उसी तरह से सीएससी के जो वीएलईज हैं जिनके पास दो तीन ऑपरेटर हैं जिन्होंने प्लान करके रखा है कि हाँ मेरा एक काउंटर है वो डीजी पे का काम करेगा, दूसरा काउंटर है हो सकता है वो बैंकिंग का करे या फिर कोई ट्रैवल करे, तो उस तरह से आप डीजी पे का भी स्पेसिफिक कंट्रोल अपने ऑपरेटर को दे सकते हैं। जैसे कि बहुत लोग का कहना है कि मुझे बार बार मैं हर समय अपने शॉप में नहीं रहता हूँ या अपने कियोस्क में नहीं रहता हूँ, मुझे बाहर जाना पड़ता है, तो मुझे बार बार वो फिंगरप्रिंट से लॉगिन करने में बहुत कठिनाई आती है। तो इसका सोल्यूशन हम लोगों ने यही निकाला है कि जो आपका ऑपरेटर है, आज की डेट में आपके ऑपरेटर्स का भी हम लोगों ने कंप्लीट फुल केवाईसी registration करके उसको ऑनबोर्ड करते हैं, तो हमारे पास उनका आधार टोकन स्टोर्ड होता है जिसके बेसिस पे बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन हो पाता है। तो आपके ऑपरेटर भी आप डीजी पे में लॉगिन कर सकते हैं बिना किसी एडिशनल फंक्शनैलिटी के लिए। तो ये एक नया फीचर है जो बहुत आपको हेल्प करेगा। Thank you so much. अब आगे बढ़ते हैं। अब जो फीचर्स हमारे हम लोगों ने इसमें इंप्लीमेंट किया है, एक तो वो कैश विड्रॉल है, दूसरा डिपॉजिट और जो डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र, बाकी बैलेंस इंक्वायरी, मिनी स्टेटमेंट तो आप करते ही हैं। साथ के साथ हम लोगों ने वॉलेट टॉपअप भी दिया है। तो पहले वॉलेट टॉपअप की बातें करते हैं। तो वॉलेट टॉपअप में जैसा कि डिजिटल सेवा पोर्टल का वॉलेट है, उसमें आज की डेट में एक वीएलई का लिमिट है कि आप हम लोग एक अकाउंट में नॉट मोर देन दो लाख रुपए हम लोग नहीं रख सकते हैं। तो जब आप वॉलेट टॉपअप करते हैं तो आप एक चीज़ का ध्यान रख लें कि आप देख लें कि आपके डिजिटल सेवा पोर्टल में आपका वॉलेट का बैलेंस क्या है। सेकंड, आपके जो डीजी पे के बैलेंस है उसमें एडिक्वेट फंड है कि नहीं वो ट्रांजैक्शन करने के लिए।
फिर आप अगर आप ट्रांजैक्शन करेंगे, यहाँ पे एक हम लोगों ने चेक लगाया है कि मिसयूज़ नहीं हो, इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि जो वीएलई है वो खुद ही अपना बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करके इस ट्रांजैक्शन को पूरा करे, सो that कि आपके पैसे भी सेफ रहे और ट्रांजैक्शंस भी सेफ रहें। तो जब आप जब भी टॉपअप करेंगे, अगर इस रूल के अंदर में अगर आप टॉपअप करते हैं तो कोई भी ट्रांजैक्शन आपका फेल नहीं होएगा। अगर इन केस आपको रियल टाइम में अपडेट नहीं मिल गया तो प्लीज़ आप पैनिक मत करिए। I think हम लोग उसको अभी वर्कआउट कर रहे हैं कि जो बैचेज हैं बैकएंड के जो अभी कुछ डिले से चल रहे हैं उसको हम लोग स्पीड अप कर रहे हैं कि ये जो इस तरह के फेलियर्स हैं इसको एड्रेस करके मैक्सिमम 15 टू 20 मिनट्स के अंदर में आपके वॉलेट में हम लोग वापस क्रेडिट करा दे पैसा। तो ये वॉलेट टॉपअप में ऐसा है। सेकेंडली जो कैश डिपॉजिट सर्विसेज हैं इसके लिए क्या है कि इसमें एक चेंजेस है जो पहले जो कैश डिपॉजिट होता था या फिर जो आप कैश विड्रॉल देखते हैं कि हम लोगों ने उसमें अमाउंट डाला, ऑथेंटिकेशन किया, वो सीधा ट्रांजैक्शन हो जाता है और आप पैसे निकाल करके दे देते हैं अपने कस्टमर को। बट कैश डिपॉजिट के केस में क्या है, ये दो लेग का ट्रांजैक्शन है जिसमें कि जब आप रिक्वेस्ट करते हैं तो सबसे पहला काम करता है कि वो जिस भी कस्टमर का बैंक अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करने की कोशिश कर रहे हैं उसको वो पहले वैलिडेट करता है कि एक्चुअली वो बैंक अकाउंट सिस्टम एग्जिस्ट करता है कि नहीं। इनफैक्ट मतलब जो जिस बैंक में उस कस्टमर का अकाउंट है, हम लोग उस बैंक से कनेक्ट करते हैं, वो बैंक से मैसेज आता है कि इनका अकाउंट है इसमें, तभी डिपॉजिट का लेग इनिशिएट होता है। तो आप देखेंगे कि जब भी आप इस तरह के कैश डिपॉजिट कर रहे हैं तो अगर फर्स्ट लेग में अगर आपका वो फेलियर आता है तब आप रिफंड कर दीजिए कस्टमर को पैसा इंस्टेंटली। अगर वो फर्स्ट रिफंड में ट्रांजैक्शन के रिस्पॉन्स में अगर आपको सक्सेस आया या पेंडिंग आया तो आपको कैश नहीं रिफंड करना है कस्टमर को, क्योंकि वो कैश डेफिनेटली टी प्लस वन पे कैश उसके अकाउंट में डिपॉजिट हो जाएगा। इन केस नहीं आता है तो आपको एकदम 24 से 48 घंटे के अंदर में ही रिफंड होगा। और आपको भी यही मैं तब सजेशन दूंगा कि आप भी इसको इसी तरह से ट्रीट करें कि इसमें ना आपको इनकन्वीनियंस होगा ना कि आपके कस्टमर को इनकन्वीनियंस होगा। तो बेटर है कि हम लोग सेफ सेफ रहें और ट्रांजैक्शंस को उसी रूल के अकॉर्डिंगली फॉलो करें जो प्रेस्क्राइब गाइडलाइंस है। सिमिलरली डीएमटी के बारे में हम लोग बात करेंगे। डीएमटी में थोड़े से चेंजेस हैं, जो पहले जैसे डीएमटी करते थे हम लोग उस तरह से नहीं है। आज की डेट में जैसे डीएमटी का जो बेसिक रूल है कि आपको एक रेमिटर को रजिस्टर करना है और एक रेमिटर अपने अंदर में बेनिफिशियरी रजिस्टर करते हैं जिनको वो फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ये चीज़ें आज भी हैं। बट हम लोगों ने यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस किया है कि जब भी आप एक रेमिटर को ऐड कर रहे हैं तो मान लीजिए कि एक वीएलई ए है, उन्होंने एक रेमिटर को ऐड किया, अब वो रेमिटर आज यहाँ ट्रांजैक्शन करने के लिए उनको अपने डिटेल्स देकर के एक ओ ऑथेंटिकेट करके फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद जब बेनिफिशियरी ऐड करेंगे फिर बेनिफिशियरी को वो ऑथेंटिकेट कर लेंगे, फिर वो फंड ट्रांसफर करेंगे तो फंड ट्रांसफर में एक ओटीपी आता है और फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। बट अब इन केस ये जो कस्टमर है ये कल को किसी वीएलई सी के पास जाते हैं तो वहाँ पे इनको ओटीपी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, या वो रिपीट ए के पास आते हैं तो भी ओटीपी देने की जरूरत नहीं है। बस रेमिटर का मोबाइल नंबर डालेंगे, रेमिटर का जो स्क्रीन और डिटेल्स आता है वो वहाँ पे लॉगिन कर जाएंगे, जिसमें कि बेनिफिशियरी का डिटेल्स, उनकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, वो सारी चीज़ें आपको वहाँ दिख जाएगी। और जब ट्रांस ट्रांजैक्शन मतलब जब फंड ट्रांसफ़र कर रहे हैं हम लोग डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र में, इसमें दो रूल्स हैं कि आप किसी भी बेनिफिशियरी को हमारे पूरे सिस्टम में एक महीने में पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं दिया जा सकता है, ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। दूसरा कि जो एक रेमिटर है वो एक महीने में पच्चीस हज़ार से ज़्यादा किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता है। तो इस रूल को हम लोग होल्ड करके रखेंगे और आप भी इसका ध्यान रखेंगे। और सिमिलरली आप अपने कस्टमर्स को भी एजुकेट करेंगे और जो वीएलईज हैं नियर बाई जो आज यहाँ नहीं मौजूद हैं उनसे भी आप संपर्क करके उनको भी इस चीज़ के बारे में बताएंगे। तो अब यहाँ पे जो रिफंड के केसेस हैं कि जब आपने डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र किया और आपको रियल टाइम में मान लीजिए कि वहाँ पे फेल आ गया, तो वो आपको स्क्रीन में बताएगा कि किस केसेस में आपको इंस्टेंटली रिफंड हो जाएगा और किस केसेस में जो नया रूल, जैसा कि कृष्णा ने बताया था कि आरबीआई का नया गाइडलाइंस आया है रिफंड के लिए, वो उसके बेसिस पे होगा। तो जब आप इसको रिफंड की बातें करेंगे तो इसमें आपको स्क्रीन में बताएगा कि इस केस में जो रेमिटर है उनके मोबाइल में बैंक के तरफ से एक ओटीपी आएगा, जिस ओटीपी को डाल के उन्हें कंफर्म करना है कि हाँ ये ट्रांजैक्शन का पैसा मेरे अकाउंट में रिफंड कर दिया जाए। जब तक वो ओटीपी इस, इस वाले केसेस में जब तक रेमिटर के पास से ओटीपी नहीं डाल करके आप वेरीफाई करेंगे तब तक वो अमाउंट रिफंड नहीं होएगा। और इन केस अगर रेमिटर को मोबाइल नहीं आया है तो वहाँ पे स्क्रीन में ऑप्शन है, आप वहाँ से ओटीपी रीसेंड करवा सकते हैं अपने पास, और जैसे ही आप रिफंड कराएंगे वो अमाउंट जो बैंक में कट करके चला गया है वो वापस आपके अकाउंट में आ जाएगा और जिस वीएलई ने ये ट्रांजैक्शन किया है उसी वीएलई के पास ये पैसा वापस आ जाएगा और आप ये कैश वापस हैंड ओवर कर सकते हैं कस्टमर को। तो ये कुछ बातें थी जो मैं डीजी डीजीपे के बारे में बता रहा था स्पेसिफिकली। और तो आ, बाकी आ, जो सर्विसेज हैं आप कैश विड्रॉल कर रहे हैं और जो ट्रांजैक्शंस के कुछ डिस्प्यूट्स अगर आपको होते हैं तो एक इसमें हम लोगों ने देखा है कि हम लोगों ने वहाँ पे एक फीचर दिया है विच इज़ कॉल्ड स्टेटस. तो आपको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपके कभी भी ट्रांजैक्शंस आप कैश विड्रॉल कर रहे हैं और आपको इंस्टेंटली कोई रिस्पॉन्स नहीं आया और आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, तो आप अगर वहाँ पे स्क्रीन पे आपके पास स्टेटस का बटन एनेबल हो रहा है तो आप वहाँ से स्टेटस कर लीजिए कॉल, या तो फिर आप अपने ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जा करके उस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन का आप स्टेटस इंक्वायरी करेंगे। तो जब आप इसका स्टेटस इंक्वायरी करेंगे तब वो क्या होगा कि इंस्टेंटली अगर वो सक्सेस होगा तब तो आपको सक्सेस बता देगा, नहीं तो वो एक रिफंड ट्रिगर कर देगा और आपको कस्टमर को पैसे नहीं देने हैं। तो ये कुछ रूल्स हैं, हम लोगों ने इसका मैनुअल भी बनाया है और शेयर भी करते रहते हैं हम लोग रेगुलरली। अगर और अपडेटेड मैनुअल भी आपको आपके साथ हम लोग जल्द शेयर करेंगे फिर से, सो that कि आप लोग सब लोग अपडेटेड रहें और ट्रांजैक्शंस आपके और सिस्टम भी अच्छा चले। बाकी डीजी पे के लिए अभी हमारे लिए हमारी तरफ से इतना ही। धन्यवाद।